Allahabad Highcourt ने योगी सरकार को फटकार लगाई है। खबर सिर्फ इतनी नहीं है, भरी अदालत के सामने योगी सरकार के झूठ को जज ने बेनकाब किया है। खबर सिर्फ इतनी भी नहीं है, योगी सरकार जो कुछ कर रही है इसे लोगों का नरसंहार कहा है। खबर इतनी बड़ी है, सरकारों की ये धोखाधड़ी हर जगह हर राज्य में जारी है। अफसोस है कि खबर इतनी बुरी है। नमस्कार, मैं समर राज, बोलता उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। सोशल मीडिया पर आधारित प्रोग्राम socialwani में आपका स्वागत है। सरकारों की बर्बरता और निकम्मेपन की पोल खोलते हुए पत्रकार कृष्णकांत लिखते हैं, कल इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो हुआ वो भारत के हर नागरिक को जरूर जानना चाहिए। यूपी सरकार ने एक पोर्टल शुरू किया है अस्पतालों में लेवल टू और लेवल थ्री के खाली बेड की संख्या बताने के लिए। कोविड सिचुएशन पर सुनवाई के दौरान सरकार ने हाई कोर्ट को बताया कि प्रदेश में आइसोलेशन, आईसीयू व एसडीयू बेड की कोई कमी नहीं है। जब कोर्ट सुनवाई कर रही थी उस समय भी पोर्टल पर खाली बेड दिखाए जा रहे थे। कोर्ट ने अदालत में ही वकील अनुज सिंह को हेल्पलाइन नंबर पर फोन करने को कहा। उन्होंने नंबर डायल किया और कोर्ट के सामने ही अस्पताल ने जवाब दिया कि कोई बेड खाली नहीं है, जबकि पोर्टल पर दिखा रहा था कि अस्पताल में बेड खाली है। यानी इस पोर्टल में गलत जानकारी दी जा रही थी। बीच अदालत योगी सरकार का झूठ पकड़ा गया। सरकार के दावे और जमीनी हकीकत में ये अंतर देख हाई कोर्ट ने सख्त टिप्पणियां करते हुए कहा, अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी से मरीजों की मौत आपराधिक कृत्य है, ये किसी नरसंहार से कम नहीं है। आपको ये भी जानना चाहिए कि झूठ का ये कारोबार पूरे देश की सरकारें कर रही हैं। दिल्ली से लेकर बेंगलुरु तक हर जगह पोर्टल बनाकर उस पर गलत सूचनाएं दी जा रही हैं। योगी तो कह रहे हैं किसी चीज़ की कोई कमी ही नहीं है और जो भी सुविधाओं की कमी की अफवाह फैलाएगा उसकी संपत्ति जब्त कर लेंगे, लेकिन वो जो कर रहे हैं उसे कोर्ट ने नरसंहार जैसा कृत्य बताया है। हाई कोर्ट ने ठीक कहा है कि ये नरसंहार है और देश की केंद्र सरकार से लेकर सभी ज़्यादातर राज्य सरकारें इसमें शामिल हैं। हमारे आपके नेता हमारी कल्पनाओं से ज़्यादा बर्बर और निकृष्ट हो चुके हैं।